काउ बेल्ट काउ बेल्ट का समर्थने जो काउ बेल्ट जिससे खा जाता है उसको इस तरह से सदन्द में उल्लखित करना किस क्षेत्र की आप बात कर रहे है हर्याना में हम हर्याना में जीते हैं हमने करनाटक में समर्थन प्राफ्त किया है और ये ठीक है कि केरल में और तामिल नाडू में हम उतने शक्तिशाली नहीं है मगर हमारा संगठन है पश्चिम बंगाल में भी हमें 10% पर 60 थोड़ा कम वोट मिला हुआ अगर आप वोट की बात करते हैं तो फिर 10% वोट की बात करिए इस सदन में एक-एक जक्तिय की पार्टियां एक-एक जक्तिय की पार्टिया और वो हमारे साथ हमारे खिलाब जमगट करके और हमें हटाने का प्रयास कर रहे हैं उन्हें प्रयास करने का पूरा धिकार है बगर है वो एक एक व्यक्ति की पार्टी एकला चलो रहे और चलो एकला अपने चुनाओ क्षेत्र से और दिल्ली में आकर हो जाओ इखटे रहे किसलिए इखटे हो जाओ देश के भले के लिए वागत है हम भी अपने घंक से देश की सेवा कर रहे हैं और अगर हम देश वक्त न होते और अगर हम निस्वार्ट भाव से राजनीत में अपना इस्थान बनाने का प्रयास न करते और हमारे इन प्रयासों के पीसे चालिस्थान की साधना है यह कोई आकस्मिक जनादेश नहीं है यह कोई चमचकार नहीं हुआ है हमने मैनत की है हम लोगों में गए हैं हमने संगर्श किया है पार्टी 355 दिन चलने वाली पार्टी है यह कोई चुनाओ में कुकर मुक्चे की तरह से खड़ी होने वाली पाश भी और आज हमें आज हमें अकारण कटगरे में खड़ा किया जा रहा है क्योंकि हम थोड़ी से थोड़ी ज्यादा सीटे नहीं लेशे के हमानते हमारी कमजोरी है हमें बहुमत मिलन चाहिए राश्ट्रपती ने हमें आउसर दिया हमने उसका लाब उठाने की कोशिश किया हमें सफलता नहीं मिली वो अलग बात है लेकिन हम फिर भी सदन में सबसे बड़े विरोधी दल के रूप में बैठेंगे और आपको हमारा सायोग लेकर सदन चलाना पड़ेगा इस बात को मत ब अगर सदन चलाने में और ठीक तरह से चलाने में हम आपको पूरा सहयोग देंगे या आपको आश्वासन देना चाहते हैं वगर सरकार आप कैसी बनाएंगे वो सरकार किस कारिकम पर बनेगी वो सरकार कैसी चलेगी मैं नहीं जानता है लेकिन जहां तक जलितों का सवाल है कि कि एक मेंबरें कॉंग्रेस पंदरा मेंबरें जनता दर साथ मेंबरें और सबसे जादा हमारे मेंबरें कि एस्टेसी में भी शेडूर ट्राइब में भी टोटल नंबर ओक्षीट इस 41 बीजेप 11 हमारा जनाधार नहीं है हमें लोगों का व्यापक समर्चन प्राप्त नहीं है अगर आप हमें हमें हमारे हमें छोड़कर सत्ता बनाना चाहते हैं और आप समझते हैं कि वो सरकार टिकाओ होगी मुझे तो उसके टिकने के लक्षन नहीं दिखाई देए पहले तो उसका जन्म लेना कठेने जन्म लेने के बाद जीवित लेना कठेने और ये सरकार अंतर विरोधों में घिरी हुई देश का कितना लाप कर सकेगी ये प्रश्ण वाच्चन नहीं हर बात के लिए आपको कॉंग्रिस के पास दोड़ना पड़ेगा और जब आप उन पर निर्बर हो जाएंगे अभी तो मैं नहीं जानता है पहले पहले चर्चा हुई थी कुछ शर्चे लगाई जा रहे हैं फिर चर्चा हुई कि कॉडिनेटिंग कमेटी बनाना पड़ेगे फ्लोर पर भी हम लोग कॉडिनेशन करते हैं उसके बिना तो सदर नहीं चलता है आप सारा देश चलाना चाहते हैं बड़ी अच्छी बात है हमारी शुमकान नाया आपके साथ है हम अपने देश के देश की सेवा के कारी में जुटे रहेंगे हम संच्छाबल के सामने सर चुकाते हैं और आपको विश्वास दिलाते हैं जो कारी हमने अपने हाथ में लिया है वो जब तक राश्टी उज्जेश पूरा नहीं कर लेग तब तक विश्राम से नहीं बैठेंगे तब तक आराम से नहीं बैठेंगे मैं अपना त्यात पत्र राश्ट्पती महुदय को देने जा रहा हूंगा अभी तो में पढ़कर दंग रह गया जब मैंने श्रीवती सोनिया जी का भाशन पढ़ा उन्होंने सारे शब्द एकटे कर दिये हैं एक ही पहरा में तो बीजेपी लेट गवर्मन एस शोन इसेल्फ तो बी इंकॉंपिटेंट, इंसेस्टिव, इंर्रिस्पोंसिबल, और ब्रेजली करप्ट राजनी के क्षेत्र में जो आपके साथ कंजे से कंधा लगा कर काम कर रहे हैं इसी देश में मतवेद होंगे उनके बारे में यह आपका मूल लियंकर हैं मतवेदों को प्रकट करने का यह तरीका है ऐसा लगता है ऐसा लगता है कि शब्त कोश्ट, खोल कर बेचे गए हैं और उसमें से ढूंडूर कर शब्त निकाले गए हैं इंकॉंपुटेंग, इंसेस्टिव, इंप्रसंस्पूल लेकर ये शब्दों का खेल लई है इट इस गवर्मेंट बिल्टेट इट अम यहां लोगों से चुट के आए हैं और जब तक लोग चाहेंगे हम रहेंगे आपका मैंडेट कौन होता है हमारा फेस्ट रटेकरने वाला है जिए गवर्मेंट यह प्रेट देमेंडिक किस ने आपको जज्वन राया है अब यहां तो शक्ती परीषन के लिए तैयार नहीं अब जब असेम्म्ली के चुनाव होंगे तब हो जाएंगे दो दो हम लेकिन यह क्या है सब के तरीके से लड़ी है इस देश की मर्याद़